हाय, मैं हूं Apurva Sheth और मैं स्वागत करता हूं आपका the right choices with oracles of Dalal Street के तिरानवेवें episode पे। अगर आप हमारा ये शो पहली बार देख रहे हो तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप एक बेहतर trader और इन्वेस्टर बन सके। लगभग डेढ़ साल से हम हर शनिवार सुबह 11 बजे एक इंसाइटफुल episode लेके आते हैं जहां हम मार्केट एक्सपर्ट से एक्शनेबल और इंसाइटफुल स्ट्रेटजीज लेके आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। पिछले episode में हम Vijay Bhambwani जी के साथ बात कर रहे थे और हमने intraday trading के बारे में बहुत सारी बातचीत की। एक intraday trader के पास क्या-क्या ऐसी, अ, टूल्स और एटीट्यूड्स और एप्टीट्यूड्स होना चाहिए जिससे कि वो एक सक्सेसफुल intraday trader बन सके, इस बारे में हमने बात की। आज हम अपने कॉन्वर्सेशन को कंटिन्यू करेंगे और जो तीन टूल्स के बारे में हमने पिछले episode में बात की थी उन्हें हम विस्तार से देखेंगे। तो चलिए आज का ये episode शुरू करते हैं।
In the following, uh, slides, I'll, I'll share what each one looks like, the look and feel of each one. तो आपकी स्क्रीन पर ये एक तकनीकी चार्ट है, technical analysis चार्ट है। अंग्रेजी में एक कहावत है, कीप इट Simple स्टूपिड। बात को जितनी सरल और Simple रखें उतनी समझ में ज्यादा आती है, और ये जरूरी नहीं है कि कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ज्यादा पेचीदा चार्ट्स जो हैं वो ज्यादा एक्यूरेट होते हैं। जो, जो सच्चाई है इसके बिल्कुल विपरीत है। जो जितनी ज्यादा Simple और सरल चार्ट्स रखते हैं उनकी ट्रेडिंग प्रोबेबिलिटी जो कामयाबी की है वो ज्यादा अच्छी होती है उल्टा। अब इस चार्ट को आप देखिए, आपको दिखाई देगा कि पिछले छह महीनों से ये निफ्टी का चार्ट है और ये मैंने tradingview से निकाला है, जो कि एक, अ, फ्री ट्रेडिंग, अ, अ, technical analysis, अ, platform है। आप देख रहे हैं मोटा-मोटी दाम जो हैं, अ, जून सन 2022 से लेकर ऊपर की ओर जा रहे हैं। बीच-बीच में दाम नीचे आते हैं लेकिन फिर से बढ़त आना शुरू हो जाती है। तो मोटा-मोटी आप कह सकते हैं कि मार्केट जो है ऊपर की ओर जा रहे हैं, बुलिश मार्केट, इसका नजरिया जो है बाजार का वो बुलिश है। अब इनमें मैंने कुछ रेखाएं बनाई हैं जिसे ट्रेंड लाइंस कहते हैं हम लोग अंग्रेजी में, और ये रेखाएं आपको बताती हैं कि कब दाम जो है पिछले किसी स्तर से उभर कर ऊपर चले आता है या पिछले किसी स्तर से लुढ़क कर नीचे ब्रेक डाउन दे देता है। ये आपको अंदेशा देते हैं कि क्या बिकवाली का दबाव बढ़ेगा या खरीदारी का माहौल और ज्यादा तेजी पकड़ेगा। अब एक टेक्निकल चार्ट में आपको क्या देखना चाहिए? What should you look for in a technical chart?
Is the price making a higher high and higher lows और is it making a lower high and lower lows? क्या दाम ऊपर की ओर जा रहे हैं और ऊपर जाते जाते जब भी करेक्शन आता है तो वो छोटे करेक्शन होते हैं और फिर बढ़त का दौर जो है वो शुरू हो जाता है। जैसे आपने पिछले चार्ट में देखा, दाम कई सप्ताह तक बढ़ रहे थे, कई हफ्तों तक बढ़ रहे थे, फिर हफ्ते दो हफ्ते की मंदी आती थी और फिर से बाजार फिर ऊपर की ओर, तो माहौल तेजी का बनता है ऐसे बाजार में। दूसरी बात, is the price above और below its 20 day moving average? अब 20 दिन का जो मूविंग एवरेज है इसकी बहुत ज्यादा एक महत्व है बाजार में। It's a very important moving average. If you are taking a daily chart, अगर एक डेली चार्ट आप लेते हैं तो 20 कारोबारी दिवसों में एक महीना हो जाता है, और अगर 20 दिन का एवरेज ऊपर की ओर जा रहा है तो एक average trader की जो परचेज कॉस्ट है वो धीरे-धीरे ऊपर जा रही है, यानी लोग ऊपरी दाम पर खरीदारी कर रहे हैं, यानी रुझान आप कह सकते हैं, ट्रेंड कह सकते हैं, आउटलुक कह सकते हैं, नजरिया कह सकते हैं, वो ऊपर का है।
तेजी वाला।
अगर मूविंग एवरेज ऊपर जा रहा है और दाम मूविंग एवरेज से और भी ऊपर है तो और भी ज्यादा तेजी, गर्मा गर्मी बनी हुई है मार्केट में, और अगर नीचे की ओर है तो विपरीत।
हम्म।
तो ये बहुत ही सिंपल सी चीज है, लेकिन लोग इसे बहुत ज्यादा सिंपल होने की वजह से आ, आ, हल्के में लेते हैं और कहते हैं ये तो बहुत सरल है, बहुत ज्यादा सिंपल है, इससे कहाँ पैसा बनेगा। लेकिन आज भी मार्केट में ये चलता है। दूसरी बात, is the price near a support और रेजिस्टेंस? सपोर्ट यानी पिछली बार जहां से बाजार ऊपर की ओर उभरा था, रेजिस्टेंस यानी कोई ऐसा स्तर जहां से बाजार नीचे की ओर लुढ़का। ये एक अनडिनाइबल फैक्ट है कि बाजार में जब भी दाम पिछले सपोर्ट के आसपास आते हैं तो वहां से छोटे अवधि के लिए वो ऊपर जाते हैं। हो सकता है वो वहां से नीचे गिर जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बार थोड़ी बढ़त आ जाती है क्योंकि प्राइस मेमोरी। पिछले बार जब दाम वहां पर आए थे, जिन लोगों ने वहां खरीदारी की थी और उन्होंने नहीं बेचा है, वो वहां पर आने के बाद फिर से अपनी पोजीशंस बढ़ाने की कोशिश करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है दाम फिर से वहां बढ़ेंगे। तो मार्केट जो है पिछले सपोर्ट और पिछले रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट देता है और वहां से दाम आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज हमेशा देता है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को मार्क करके रखिए, इसी वजह से ट्रेंड लाइंस जो हैं हम उनका इस्तेमाल करते हैं।
अब जो है मैं आता हूं स्नैप कोट विंडो पर। स्नैप कोट विंडो जो है अलग-अलग ब्रोकर्स के टर्मिनल्स में अलग-अलग कमांड्स पर आता है, लेकिन ज्यादातर ब्रोकरेज टर्मिनल्स पे मैंने देखा है कि आप किसी भी शेयर या कोई भी ट्रेडेड सिक्योरिटी है उसको हाईलाइट करके एफ फाइव का बटन दबाते हैं, एफ फॉर फादर, एफ फाइव का बटन दबाते हैं तो ये स्नैप कोट विंडो खुलता है। इसमें अपूर्वा लगभग ढाई दर्जन छुपे हुए सिग्नल्स हैं एक कारोबारी के लिए, और मैं इसे एक trader की cockpit मानता हूं। जिस तरह से हवाई जहाज चलाने के लिए पायलट cockpit में बैठकर, अ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ कंट्रोल से ज्यादा उसके पास बटन दबाने होते हैं, वो हवाई जहाज की गति, दिशा, रफ्तार, ढलान, चढ़ान सब कंट्रोल कर लेता है उसी cockpit से बैठे बैठे। उसी तरह से आप अपनी, अ, ट्रेडिंग की जर्नी, उसमें कामयाबी या उसमें नाकामयाबी, वो सब इसी स्नैपकोट विंडो से लेते हैं। जब तक आप इस स्नैपकोट विंडो में मास्टरी नहीं कर पाएंगे तब तक day trading में आपके लिए मुनाफा कमाना काफी मुश्किल पड़ जाएगा। अब देखिए ये स्नैपकोट विंडो है, इसमें नीले कलर के जो रंग हैं वो खरीदार हैं और जो लाल कलर के रंग हैं वो, अ, बिकवाली करने वाले लोग खड़े हैं। वो दिन चले गए जब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में एक ट्रेडिंग रिंग हुआ करती थी और लोग अपने, अ, हाथों से सिग्नल किया करते थे, मुझे खरीदना है, मुझे बेचना है और इस दाम में बेचना है। वो था कोट ड्रिवन सिस्टम। अब बाजार इलेक्ट्रॉनिक बन गए हैं, अब आ गया है ऑर्डर ड्रिवन सिस्टम। तो आप अपना ऑर्डर सिस्टम में डालिए, आपको अगर बाय करना है तो आप नीले रंग के आंकड़ों में आपका सौदा आएगा। जब तक लाल कलर के आंकड़े जहां पर बेचवाल खड़े हैं उनका रेट आपके रेट से मेल नहीं खाता है तब तक आपका सौदा एग्जीक्यूट नहीं होगा। अंग्रेजी में इसे कहते हैं ऑर्डर फिल। ऑर्डर फिल यानी आपने जो ऑर्डर सिस्टम में डाल के रखा था वो एग्जीक्यूट हो गया, आपका सौदा कामयाबी से एंटर हो गया है। तो यहां पर आप देखिए खरीदार खड़ा है तीन हजार चार सौ तीस रुपए और पैंतालीस पैसे पर, लेकिन बेकवाल कहता है कि मुझे तो भाई तीन हजार चार सौ तैंतीस रुपए और पच्चीस पैसे चाहिए। अब सौदा कैसे होगा? सौदा तब होगा जब या तो नीले रंग का जो रेट है वो लगभग तीन रुपए अपनी लिमिट बढ़ा दे, या तो लाल कलर वाले जो बिकवाल खड़े हैं वो कह दे भैया अब अगर तीन रुपया घटा के नहीं बेचेंगे तो कल शायद दस बीस रुपया नीचे में बेचना पड़े।
अगर घड़ी-घड़ी नीले रंग वाले अपना रेट बढ़ा रहे हैं तो बाजार में लोभ है और दाम ऊपर की ओर जाएंगे। और अगर बाजार में लाल रंग वाले आंख मीच लेते हैं, यानी ब्लिंकिंग दी आई, और अपना रेट घड़ी-घड़ी घटा रहे हैं, तो बाजार में भय का माहौल बना हुआ है और बाजार नीचे की ओर जाएगा। जैसा मैंने कहा, इसमें दो ढाई दर्जन और छुपे हुए, अ, सिग्नल्स हैं। ये एक, अ, अ, बहुत ही बड़ा विषय है, ये एक बहुत बड़ा, अ, अ, टॉपिक है बाय इटसेल्फ, अ, स्नैपकोट विंडो, लेकिन मैं संक्षिप्त में बात करूंगा आपसे। आप देखिए यहां पर ओपन, हाई, लो, क्लोज, ये चार आंकड़े हैं। ओपन, हाई और लो आज के हैं, क्लोज जो है ये पिछले सत्र का है, पिछले ट्रेडिंग सेशन का है। अब देखिए पिछले ट्रेडिंग सेशन में जो दाम बंद हुआ था वो तीन हजार चार सौ छह रुपए और तीस पैसे पे हुआ था, यानी अब जो रेट चल रहा है वो कल से ऊपर है। कितना ऊपर है? लगभग पौने एक प्रतिशत ऊपर है। और जब तक रेट कल से ऊपर चल रहा है और ये नीले रंग वाले, ब्लू कलर वाले बायर्स घड़ी-घड़ी अपना रेट मॉडिफाई करके, अ, लपक लपक कर क-, बेचवालों से माल खरीद रहे हैं और दाम कल से ऊपर चल रहा है, तब तक आपको उस दिन, उस पर्टिकुलर दिन या शायद उस पर्टिकुलर घंटे में, क्योंकि शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में आप कई बार एक घंटे के अंदर मुनाफा कमा के निकल जाते हैं, आपको उस वक्त उस माहौल में तेजी के सौदे खोजने चाहिए। अगर आप मार्केट के दिशा के विपरीत जाएंगे तो आप मुंह के बल गिरेंगे, आपको नुकसान होगा। क्यों? क्योंकि दाम कल से ऊपर है और नीले रंग वाले बहुत उत्तेजित हैं, बहुत ही ईगर हैं कि हम किसी भी दाम में माल खरीदें। अगर यही उल्टा होता, अगर ये रेट आज का मौजूदा रेट कल के क्लोजिंग से नीचे चल रहा होता और लाल कलर वाले बिचवाल जो हैं वो दाम घटा घटा के माल बेच रहे होते और आप वैल्यू बाइंग करने आ गए या एवरेजिंग करने आ गए, तो आपको बहुत क्षति पहुंचेगी, बहुत नुकसान मिलेगा, क्योंकि आप बाजार के धारा के विपरीत जा रहे हैं।
But trading against the trend basically.
Trading against the trend. Market में एक बात तो हमें ये ध्यान रखनी चाहिए कि हम बहुत ही छोटे खिलाड़ी हैं, हमारे बाइंग या सेलिंग से बाजार के दाम ना बढ़ेंगे ना घटेंगे। हमारा काम है बाजार की बड़ी-बड़ी ट्रेंड्स को फॉलो करना। हमारे अंदर इतनी क्षमता नहीं है, इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि बाजार के ट्रेंड हम बनाएं। ट्रेंड को फॉलो करें, ना कि ट्रेंड क्रिएटर बनने की कोशिश करें। हमारे दो चार पांच दस पचास लॉट लेने से दाम कोई चलने वाले नहीं है। तो जो बड़े-बड़े लोग हैं, जो दिग्गज हैं, आप किसी भी नाम से कहिए, इंस्टीट्यूशनल प्लेयर कहिए, ऑपरेटर कहिए, स्मार्ट मनी कहिए, बिग मनी कहिए, वो जिस दिशा में जाते हैं उस दिशा में जाइए, वहीं आपको मुनाफा मिलेगा। तो ये स्नैपकोट विंडो ही आपको बताएगा कि आपको सौदा तेजी के माहौल में करना चाहिए या मंदी के माहौल में करना चाहिए।
और आगे बढ़ते हैं, इसमें और भी बहुत ही रोचक चीजें हैं। अब स्नैपकोट विंडो में जब आप एनालिसिस करते हैं तो आपको कुछ चीजें ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहली बात, गुजराती भाषा में एक कहावत है, भाव भगवान छे, यानी दाम ही भगवान है। हम जो ट्रेडिंग करते हैं वो किसी टेक्निकल ऑसिलेटर या किसी इंडिकेटर के बेसिस पर नहीं करते हैं। आप अपने ब्रोकर को ये नहीं कह सकते कि फलाने फलाने शेयर का 20 दिन का मूविंग एवरेज जब इस लेवल पे आएगा तो मेरा दाम इस इस दाम में 500 शेयर खरीद लेना, वो फोन पटक देगा। आप उसको, आपको ये कहना पड़ेगा कि फलाने फलाने रेट में मेरा ये शेयर खरीद लें। तो आप किस चीज पर खेल रहे हैं? दाम पे खेल रहे हैं। और सबसे पहले धारा या दिशा, मार्केट का ट्रेंड <clears throat> बदल रहा है, ये कहां से आपको संकेत मिलेंगे? ये दाम से मिलेंगे। और दाम कहां से आप कैच कर पाएंगे? स्नैपकोट विंडो से। तो स्नैपकोट विंडो के जरिए ट्रेड करने के कुछ बहुत ही साधारण और सिंपल रूल्स मैं आपको बताऊंगा। ये दूसरा है टिक बाय टिक विंडो। हर सेकंड ये अपडेट होते रहता है। ये कच्चे तेल का, क्रूड ऑयल का टिक बाय टिक विंडो है कल रात का। आप देखेंगे कि एक दो तीन चार लॉट का काम हुआ यहां पर, लेकिन अचानक से आप देखिए ये स्तर, पहले चार पांच छह लॉट का काम हो रहा था, अचानक से सत्तावन लॉट, ग्यारह लॉट, ग्यारह लॉट, सोलह लॉट। यहां पर 6114 से 6116 के बीच में बहुत तीव्र गति से वॉल्यूम बढ़ गया, कारोबार बढ़ गया। जैसा कि मैंने आपको कहा, you receive a lot of good morning messages, सुप्रभातम, don't tell me what you feel about me, I will gauge what you think of me by your actions against me. आप मुझसे किस तरह का व्यवहार या दुर्व्यवहार करते हैं उससे मैं अंदाजा लगाऊंगा कि आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं, शब्दों से नहीं। तो ये आप व्यवहार देख रहे हैं मार्केट का। यहां पर किसी ने या तो बहुत बड़ी बाइंग की है या बहुत बड़ी सेलिंग की है, और जब जब दाम इस लेवल पर फिर से आएगा, यहां पर बहुत ज्यादा उठक पटक होगी, वॉलेटिलिटी होगी, और वॉलेटिलिटी एक कारोबारी का सबसे घना दोस्त होता है, क्योंकि उस उठक पटक में आप पैसा बना सकते हैं। तो पैनी नजर रखिए, एक बाज की, एक चील की, एक ईगल की व्यू रखिए। आपको हमेशा वॉच करना पड़ेगा कि कहां अचानक से तीव्र गति से वॉल्यूम आ गया और उसके बाद दाम में क्या हुआ। क्या हम इस टिक बाय टिक विंडो को और भी ज्यादा महत्वपूर्ण बना सकते हैं? उसका जवाब है हां।
कैसे? वो ऐसे। हम ये देखेंगे कि कहां टिक बाय टिक विंडो में दाम के साथ-साथ वॉल्यूम में बढ़त आई, और जैसे मैंने आपको कहा दाम में भी एक मेमोरी होती है, जब जब दाम उस लेवल पर फिर से आते हैं तब तक वहां पर वॉलेटिलिटी बढ़ने शुरू हो जाती है। अब आपको मैंने जो टिक बाय टिक विंडो दिखाया था पहले, उसके साथ-साथ मैंने स्नैपकोट विंडो लगा दिया क्रूड ऑयल का, और मैं अपनी स्क्रीन बड़ी कर रहा हूं ताकि हमारे दर्शक जो हैं इसे ज्यादा स्पष्टता से देख सकें, क्लियरली देख सकें। ये देखिए, ये जो है 6114 से लेके 6116 के बीच में बहुत ज्यादा कारोबार हुआ। 1 2 3 4 5 लॉट का काम होता था, वहां अचानक से 11 16 57 लॉट का काम हो गया। लेकिन स्नैपकोट विंडो आपको क्या कह रहा था उस वक्त? रुझान, ध्यान क्या है, दिशा क्या है, मार्केट की धारा क्या है, वो आप देखिए। देखिए, open, high, low and previous close. पिछला क्लोज जो था 6475 का था क्रूड ऑयल का, अब सौदे हुए हैं 6114 के आसपास, यानी दाम तो लुढ़का हुआ है। लुढ़के हुए दाम में क्या हो रहा है? ये खरीदार हैं हरे रंग के और ये लाल रंग वाले बिकवाल हैं। 1233 लॉट का बिकवाल है टोटल, बिकवाली बनी हुई है, और 419 लॉट की टोटल अक्यूमुलेटेड खरीदारी है, क्यूमुलेटिव लॉन्ग बाइंग। यानी रुझान क्या है? रुझान बिकवाली का है, दबाव बना हुआ है। हालांकि दाम जो है पिछले दिन से 300 रुपए से ज्यादा गिर चुका है, फिर भी बिकवाली आ रही है। और उस माहौल में अपूर्वा आपने अचानक से देखा कि 4 या 5 गुना बड़े-बड़े लॉट्स में काम हुआ, यानी गिरावट और बाकी है। क्रूड ऑयल में जब जब 6114 के आसपास दाम आएगा तब आप देखेंगे वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, और जब तक क्रूड ऑयल 6114-15 के ऊपर टिक नहीं जाता है 2-4 दिनों के लिए अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ, तब तक हम ये नहीं कह सकते हैं कि बिकवाली का दबाव समाप्त हुआ। जैसा मैंने आपको कहा, बाजार जो है trader से बात करती है, ये आपको साफ-साफ कह रहा है ट्रेडिंग, अ, अ, स्नैपकोट विंडो और टिक बाय टिक लिस्ट कि आप मुझे बेचिए। हमारी मुसीबत यह है, हमारी दिक्कत यह है कि बाजार जब बोल रहा होता है तो हम कान बंद करके ट्रेड कर रहे होते हैं, हम बाजार के इन संकेतों पे ध्यान नहीं देते। अगर ध्यान देते तो बाजार के संग संग बाजार के सही दिशा में काम करते, और प्रोबेबिलिटी, जैसा मैंने कहा गारंटी नहीं होती ट्रेडिंग में, प्रोबेबिलिटी ये होती कि आप गाढ़ा मुनाफा करके घर जाते। तो ये हो गया आपका टिक बाय टिक विंडो और स्नैप कोट विंडो, ये बन जाते हैं आपके screen reading प्रणाली के कुछ हिस्से। अब हमने जैसे देखा, we combine the screen of snap quote window and tick list, एक अलग ही पहलू, एक अलग ही डायमेंशन खुल गया आपके लिए। यूँ समझिए कि, अ, तीसरी आँख शिव जी की खुल गई आपके लिए। आपको थर्ड डायमेंशन, थ्री डी व्यू मिल गया। जैसे थ्री डी व्यू पिक्चर देखने जाते हैं, उसके लिए अलग चश्मा आपको पहनना पड़ता है और आपका वो जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है बहुत शानदार हो जाता है। वो स्नैपकोट विंडो और, अ, tick list की, अ, विंडो खोलने से आपको बहुत अच्छा, अ, ए-, एक, अ, अ, नजरिया बन जाता है मार्केट का। और कई दिनों तक ये स्तर जो हैं, ये लेवल्स जो हैं, ये बाजार जो है रिस्पेक्ट करता है।
Vijay ji, मेरा एक सवाल है इसमें, तो स्क्रीन पे ATP ये बहुत ही एक पॉपुलर इंडिकेटर या चीज है, नंबर है जो कि बहुत सारे ट्रेडर्स यूज करते हैं, तो क्या आप हमारे व्यूअर्स को इसके बारे में भी कुछ बताएँगे?
हाँ जी, जी हाँ, बिल्कुल। मैं पीछे चले जाऊँगा ATP और एलटीपी का आपको एक उदाहरण देने के लिए। अब ATP ये है जहाँ पे मेरा माउस कर्सर है। ATP का मतलब है average traded price, औसत रेट। हर सौदा पड़ने के बाद ये रेट चेंज होते रहेगा। और सुबह से जब से बाजार खुले हैं तब से जितने सौदे हुए हैं, जिस जिस दाम पे हुए हैं, उसका ये एवरेज है। और एलटीक्यू यानी लास्ट ट्रेडेड क्वांटिटी या लास्ट ट्रेडेड कोट। अब ATP के एवज में कहाँ पर है एलटीक्यू, ये भी आपको दर्शाता है कि बाजार में रुझान तेजी का है या मंदी का है। अब आखिरी सौदा जो बाजार में, अ, अ, हुआ है इस पर्टिकुलर, अ, अ, संदर्भ में, तो वो तीन हजार तीन चार सौ तीस रुपए पचपन पैसे पे हुआ है, जबकि ATP जो है तीन हजार चार सौ इकतीस की थी। अब जो है बाजार में बढ़त थम रही है। अगर आपने तेजी करनी है, अगर आपने खरीदारी करनी है, तो कुछ साधारण से रूल या, अ, नियम जो है बना के रखिए। ये पिछले दिन का क्लोज है तीन हजार चार सौ छह रुपए, ये आज का आखिरी, अ, अ, रेट है तीन हजार चार सौ तीस रुपए, तो कल से तो ऊपर है, यानी बाजार में तेजी है, वो चीज तय है। आप खरीदेंगे कब? जब एलटीक्यू यानी लास्ट ट्रेडेड कोट ATP से ऊपर हो। ATP से ऊपर क्यों हो? क्योंकि जिन लोगों ने माल इकट्ठा किया है उनका एवरेज होल्डिंग ऑन कॉस्ट तीन हजार चार सौ इकतीस रुपए अट्ठावन पैसे है।
आज
उसके ऊपर भी जब और नई खरीदारी आ रही है तो दाम और ऊपर जाएगा।
सो 3431 आज के दिन का एवरेज प्राइस है ट्रेडर्स के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल, आज के दिन का एवरेज प्राइस है, जिस एवरेज प्राइस पे वो माल अभी होल्ड करके बैठे हैं।
हम्म।
अगर और खरीदारी करेंगे इस लेवल के ऊपर तो दाम और ऊपर बढ़ेगा। उस माहौल में आपको भी खरीदारी करनी चाहिए। तो ATP वर्सेस एलटीक्यू जो है उसका एक जो रिलेशनशिप है वो एक शादी की तरह है, एक जोड़े की तरह है। ये एक जोड़ा है, शादीशुदा है ये। इस शादी को ना भूलें बाजार में।
I, I had one question so, uh, about the, uh, the bid and ask quantity. So generally we see, generally हम देखते हैं कि जो, uh, ask quantity है वो हमेशा ज्यादा रहती है,
हाँ हाँ। हम्म, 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 हम्म।
उसका क्या लॉजिक रहता है? How do we analyze that number?
Apurva, आ, ये जो क्वांटिटी है टोटल बिड एंड आस्क, ये, आ, क्या मैनिपुलेट हो सकती है?
Hmm.
उसका सीधा सा जवाब है हाँ, हो सकती है। जहां जहां मनी मार्केट्स में पैसे का सवाल आता है उसे, अ, अ, कुछ मैनिपुलेशन होना तो, अ, अ, संभवतः, अ, आपको उम्मीद रखनी चाहिए, जिसे अंग्रेजी में स्पूफिंग कहते हैं, स्पूफिंग। अब एंटी स्पूफिंग रूल जो है हमारे securities and exchange board of India ने कायम किया है। आप घड़ी-घड़ी कोई सौदा एंटर करके उसको डिलीट कर रहे हैं सिर्फ इस वजह से क्योंकि आपके टोटल क्वांटिटीज को आप इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, तो आप पर पेनल्टी लगेगी। आपके ब्रोकर को भी रेड फ्लैग किया जाएगा। अगर आप नीचे के सर्किट पे बाय ऑर्डर या ऊपर के सर्किट पे सेल ऑर्डर डाल रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि आप टोटल बाय और टोटल सेलर क्वांटिटी को इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं, तो उसे स्पूफिंग में माना जाएगा। तो जब से ये कानून आया है तब से मुझे total bid and total ask यानी टोटल बायर्स और टोटल सेलर्स की क्वांटिटी के आंकड़ों पर थोड़ा ज्यादा भरोसा है। ये एक बहुत अच्छी बात हुई है Apurva. Securities and exchange board of India ने बहुत अच्छी बात की है। अब तीसरा पहलू स्टेटिस्टिक्स, आंकड़ों की जो है स्टडी। हम लोग जो, अ, प्रोप्राइटरी ट्रेड्स करते हैं हमारी कंपनी में, हम लोगों ने अपना खुद का एक, अ, अ, in house, अ, statistical trading model बनाया है जिसे हम आईबैक्स कहते हैं, और हम विभिन्न तरीके की, अ, स्टडीज किया करते हैं जो एक कॉम्बिनेशन है ट्रेडर साइकोलॉजी जिसे मनोविज्ञान कहते हैं, स्टैटिस्टिकल स्टडीज की और ट्रेंड फॉलोइंग की। तो ये लोग जो हैं कारोबारी डिजिटल मार्केट में अपने फुटप्रिंट छोड़ा करते हैं। आप जब भी कुछ खरीद रहे हैं या जब भी कुछ बाय कर रहे हैं तो आपने एक फुटप्रिंट छोड़ी है। कहाँ छोड़ी है? ट्रेडेड वॉल्यूम्स में, ओपन इंटरेस्ट में, ATP में, एलटीक्यू में, कुछ ना कुछ बदलेगा अपूर्वा, कहीं ना कहीं हर सौदे से कुछ ना कुछ चेंज होगा। अगर आप उस भाषा पे अपना पकड़, अपनी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाएँ तो एक नया पहलू, एक नया डायमेंशन आपके लिए खुल जाता है। उसी को हम Matryoshka analysis कहते हैं।
अब सीधी सी बात है कि रिस्क एपेटाइट मार्केट में बढ़ी है या घटी है, वो आपको ये चार्ट दिखा रहा है। मैं जो बात कहने जा रहा हूं वो बहुत सरल है, लेकिन ये बात इस एक पहलू पर, इस पिवट पर सारा मार्केट इसी के इर्द गिर्द घूमता है। जैसे सूरज अपने सोलर सिस्टम में एक सेंटर पॉइंट है और सारे ग्रह उसके आगे परिक्रमा लगाते हैं, वैसे इसी बात पर सब कुछ दारोमदार करता है। हम लोग ये बात देख चुके हैं कि भारतीय संदर्भ में, in the Indian context, individual stocks तीन से साढ़े तीन प्रतिशत की intraday वॉलेटिलिटी दिखाते हैं, रेंज दिखाते हैं, और इंडेक्स सवा से पौने दो प्रतिशत की intraday volatility on an average, औसत intraday गेम दिखाती हैं वो। अगर कारोबारी जो हैं वो इंडेक्स में ज्यादा काम कर रहे हैं और शेयर्स में कम कर रहे हैं तो वो डरे हुए हैं, वो सहमे हुए हैं। अगर इंडेक्स में कम और इंडिविजुअल स्टॉक फ्यूचर्स में ज्यादा या इंडिविजुअल स्टॉक्स में ज्यादा कर रहे हैं तो एक उल्लास का माहौल है, एक रेकलेसनेस है बाजार में, जो होगा देखा जाएगा यार, आज तो मैं खरीदूंगा। उस माहौल में आपको तेजी करनी चाहिए। और जब का, जब डर का माहौल है आपको या तो ऑप्शन राइट कीजिए या मंदी कीजिए या जो भी लो वॉलेटिलिटी आपके अ, जो ट्रेडिंग गेम प्लान है वो कीजिए। बात यहां रुकती नहीं है। क्या इंडेक्स में कारोबार करना सिर्फ एक अपने आप में मापदंड है कि बाजार में भय है? जी नहीं। अगर लोग इंडेक्स फ्यूचर में काम कर रहे हैं जहां पे पैसे की लागत ज्यादा लगती है, इन्वेस्टमेंट आपको क्योंकि span margin, mark to market सब कुछ देना पड़ता है फ्यूचर्स में। अगर आप फ्यूचर्स में ज्यादा ट्रेड कर रहे हैं तो रिस्क एपेटाइट आपकी बड़ी है। और अगर आप फ्यूचर्स में मार खा चुके हैं लेकिन आप फिर भी बाजार में पार्टिसिपेट करना, करते रहना चाहते हैं तो आप ऑप्शंस के जरिए कर रहे हैं, तो आपकी एपेटाइट और ज्यादा सहमी हुई है। हाँ, हमने ये बात देखी है अपूर्वा, जब जब बाजार में भय का माहौल इतना बढ़ जाए कि सबसे ज्यादा कारोबार इंडेक्स ऑप्शंस में आए, जो कि लो वॉलेटाइल और सबसे लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट का एक जरिया है बाजार में काम करने का, तब तब बाजार में बड़े टर्निंग पॉइंट आते हैं। जब उसके विपरीत आप देखेंगे, जब ट्रेडर्स जो हैं अपना भय पीछे छोड़कर इंडिविजुअल स्टॉक फ्यूचर्स में बहुत ज्यादा पैसा लगाते हैं और वो वॉल्यूम जो है अपने ऑल टाइम हाई पर चले जाता है, तब तब मार्केट में टॉप बनता है, क्योंकि वहां पर डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है। तो ये आपको कैसे मालूम पड़ेगा? ये आपको statistical analysis से मालूम पड़ेगा। इस पर्टिकुलर चार्ट में हम क्या देख रहे हैं, हम निफ्टी स्पॉट कितनी बढ़त या गिरावट आई है वो देखते हैं, इंडेक्स फ्यूचर्स टर्नओवर, सारे एफएनओ टर्नओवर के एक कंपोनेंट का एक हिस्सा कितना बना है, stock futures turnover, stock options और निफ्टी फ्यूचर्स। जब जब आप देखते हैं कि स्टॉक फ्यूचर्स, तो आप देखेंगे कि फिलहाल ये जो ऑलिव ग्रीन लाइन है जिस पर मेरा माउस कर्सर है, ये स्टॉक फ्यूचर्स टर्नओवर है। सारे एफएनओ टर्नओवर का कंपोनेंट। ये देखिए अब लुढ़क रहा है पिछले कुछ दिनों से।
हम्म।
ये क्यों लुढ़क रहा है? क्योंकि लोग डरे हुए हैं, मार्केट नीचे आ रहा है। अगर ये और ज्यादा नीचे चले जाता है और अब से सबसे अपने लोवेस्ट लेवल पर चले जाता है तो रिस्क एपेटाइट यूँ समझिए बाजार में खत्म हो गई और इंडेक्स स्टॉक ऑप्शंस उसमें वॉल्यूम हाईएस्ट पे चले जाता है। तो यूँ समझिए कि लोग इतने डर गए हैं कि उन्होंने जोखिम उठाना बंद कर दिया है और वहीं से बाजार घूमेगा और तेजी की ओर बढ़ेगा। तो ये आंकड़ों का खेल है, ये स्टेटिस्टिक्स का खेल है और ये डेटा आपको आपका ट्रेडिंग टर्मिनल रोज शाम को साढ़े तीन बजे मुफ्त में देता है। फर्क सिर्फ इतना है कि क्या हम बाजार की भाषा सुन रहे हैं, क्या हम कान खोल के ये आंकड़े देख पा रहे हैं और क्या हम इस न, इतनी बड़ी एक बाजार के जो संकेत, एक क्लूज हमको मिलते हैं फ्री में, क्या हम उस पर ध्यान दे रहे हैं? और अगर नहीं दे रहे हैं और पैसा नहीं बना पा रहे हैं तो गलती किसकी है? बाजार की तो गलती नहीं हो सकती अपूर्वा। तो ये कमी trader की है कि वो नहीं जानता है उसे क्या कहाँ देखना चाहिए और कब देखना चाहिए और उसी, अ, अ, के बेसिस पर अपने ट्रेड्स किस डायरेक्शन में करने चाहिए। जैसा मैंने आपको कहा, market talk to the trader, the trader must listen. अंग्रेजी में एक कहावत है, a trading profit is the most difficult easy money you will ever make. इतना आसान नहीं है इस मार्केट से पैसा निकालना, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है कि आदमी की कमर टूट जाए।
Absolutely.
फर्क सिर्फ इतना है कि आपको बहुत साधारण, बहुत सहज, बहुत सिंपल तरीके से सही आंकड़े सही दिशा में देखने चाहिए और बाजार के पीछे पीछे जिस दिशा में बड़ा पैसा जा रहा है उसके पीछे पीछे गाड़ी में चढ़ जाइए। That's it.
So just to clarify, आपने जो, जो राइट साइड की एक्सिस है उसमें निफ्टी का चार्ट प्लॉट किया है, निफ्टी का डेटा पॉइंट्स है, और बाकी जो सारे हैं वो 20 डे टर्नओवर चेंज का परसेंटेज प्लॉट किया है, राइट?
जी हाँ, जी हाँ, percentage of the total F&O turnover
Turnover for over the last 20 days.
20 days, 20 दिन, look back period is 20 days.
Okay,
तो हम statistical analysis से क्या अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं? क्योंकि ट्रेडिंग एक प्रोबेबिलिटीज का एक खेल है, ना कि गारंटीज का। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम जो भेड़ चाल में लोग चल रहे हैं, क्राउड जिसे कहते हैं, उससे दो कदम आगे रहें। अगर दो मील आगे रहें तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन दो कदम कम से कम आगे रहें। क्यों? क्योंकि जब शेर हिरणों का शिकार करने निकलता है, हिरणों के झुंड के पीछे भागता है, तो आपको शेर के जबड़े से बचने के लिए सबसे तेज हिरण नहीं बनना है, आपको सबसे धीमे हिरण से थोड़ा तेज भागना है। तो आप बाजार से अगर दो कदम भी आगे हैं ना अपूर्वा, तो आप घर पे अपने परिवार के लिए टेबल पर खाना रखने के सक्षम हो जाएँगे ट्रेडिंग के इनकम से। बस आपको एज चाहिए। और दूसरा, हर trader, चाहे उसके पास कितनी भी बड़ी तकनीकी विशेषज्ञ और कितने टूल्स क्यों ना हो, बाजार में ऐसा वक्त आएगा जब न्यूज की वजह से उठक-पटक बढ़ेगी, युद्ध होगा, भूकंप आएगा, सूखा पड़ेगा, या कोई पॉलिटिकल इवेंट आएगा, या कोई न्यूज फ्लो, बजट वगैरह वगैरह, आरबीआई की अनाउंसमेंट आएगी जब बाजार में उतार चढ़ाव आएगा और आपको नुकसान होगा। ये मार्केट के प्रणाली का, मार्केट के नॉर्मल ऑपरेशंस का एक हिस्सा है। उसके बावजूद आपको चलते रहना है। तो ये सारे जो तीन टूल्स हैं, technical analysis, screen reading और statistical analysis, इसके बावजूद भी आपको ड्रॉडाउन यानी नुकसान आ सकते हैं, उनसे आपने घबराना नहीं है। उसके बावजूद आप ट्रेड करते रहिए। और अगर आप ये जो सारे अ, अ, तीनों टूल्स मैंने आपको बताए हैं, आप इसकी मास्टरी कर लें और एक वर्ष तक इनको सही मा-, मायने में आप इस्तेमाल करें, आप अपने सारे पुराने अक्यूमुलेटेड लॉसेस या जो भी आपने मार्केट में खोया है वो वापस कमा सकने की क्षमता रखेंगे। ये मेरा दृढ़, बहुत ही दृढ़ विश्वास है, मैं ऐसा मानता हूं, क्योंकि इस दौर से मैं खुद गुजर चुका हूं और सन 2000 में मैंने मार्केट में सब कुछ गंवाकर वापस पाने की जद्दोजहद मैंने कोशिश करके कामयाबी से की है। अगर मैं कर सकता हूं तो कोई भी कर सकता है।
एब्सोल्युटली। तो मैंने ये जो आपकी सन 2000 में जो लॉस वाली स्टोरी है वो काफी बार सुनी है और उससे मैं खुद काफी बार इंस्पायर हुआ हूँ कि अगर मार्केट में लॉस आएँगे तो वो लॉस से इतना बड़ा लॉस भी अगर आ जाए तो पहली बात तो आपको ये करनी है कि बहुत बड़ा लॉस से ही बचना है, और अगर आ भी जाए तो भी आप उससे रिकवर कर सकते हो। तो विश्वास अपने आप में होना चाहिए। So if you can do it तो आई एम श्योर कि हमारे जो बाकी के ट्रेडर्स हैं वो भी कर सकते हैं।
बिल्कुल अपूर्व, बिल्कुल बिल्कुल, मैथमेटिकली ये पॉसिबल है और ये हो सकता है।
सो, uh, Vijay ji, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ ये जो पूरा सेशन में एक्सप्लेन किया कि intraday traders, uh, के सामने ही, बल्कि नाक के नीचे ही एक स्नैपकोट विंडो है जो, uh, Matryoshka analysis है। ये बहुत, ये दो ऐसी चीजें हैं जो शायद बहुत ज्यादा ट्रेडर्स यूज नहीं करते। technical analysis तो खैर आजकल सभी लोग करने लगे, लेकिन बाकी की जो दो चीजें उन्हें लोग निग्लेक्ट करते हैं। तो आपने हमारे व्यूअर्स के लिए ये जो दरवाजे एक तरीके से खोल दिए, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया अपूर्वा, मुझे अपने शो में बुलाने के लिए और अपने व्यूअर्स, अपने लॉयल यूट्यूब सब्सक्राइबर्स को संबोधित करके उन्हें एड्रेस करने और मेरी ओपिनियन शेयर करने का जो मुझे मौका दिया, मैं उसके लिए आपका बहुत आभारी हूँ।
हमारा एक शो की प्रथा है कि रैपिड फायर क्वेश्चंस पूछते, तो मैं बाकी के सारे क्वेश्चंस अवॉइड करता हूँ। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि what is one life lesson that you would like to share with all of us?
मुझे लगता है कि जो कारोबारी होता है, जो trader होता है, हर trader के अंदर एक सेल्फ डिस्कवरी की जिज्ञासा होती है कि मैं क्या हूँ, मैं क्या कर सकता हूं, मेरे अंदर कितनी क्षमता है। और हर ट्रेड के जरिए वो अपने आप को जानकारी, अपने आप के बारे में ज्यादा जानता है, वो उसके डरने की सीमा कितनी है, कितना डर वो हैंडल कर सकता है, कितना प्रेशर वो हैंडल कर सकता है। तो एक लाइफ लेसन मैंने सीखा है कि अगर आप एक दृढ़ निश्चय कर लें कि मेरी बेस्ट ट्रेड, जो आखिरी ट्रेड होगी मेरी जिंदगी की और सबसे बड़ी और बेस्ट ट्रेड होगी, वो अभी तक आई नहीं है, वो आने वाली है। आप उसके लिए प्रिपेयर करते रहिए। हो सकता है हर ट्रेड पर आप एक, दो, तीन, पांच बेसिस पॉइंट यानी शून्य दशमलव जीरो एक प्रतिशत अपनी प्रॉफिटेबिलिटी हर ट्रेड पर बढ़ाते रहिए। आप देखेंगे धीरे-धीरे कि चाहे आप साठ, सत्तर, अस्सी वर्ष के कारोबारी trader क्यों ना हो, आप अपने आप को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं और, और ज्यादा, अ, एक, अ, अ, जगह बनती है, पॉसिबिलिटी बनती है कि आप आगे चलकर इससे भी ज्यादा एफिशिएंसी, और एफिशिएंसी के साथ-साथ मुनाफा तो आएगा ही, वो आप अचीव कर सकते हैं। तो the best trade that I am going to make is still in front of me, ये सोचकर मैं रोज सुबह अपने, अ, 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 स्टैटिस्टिकल मॉडल को पढ़ता हूं और उसे अपडेट करता हूं और ये सोचता हूं कि क्यों आज मुझे कल से और ज्यादा अच्छी ट्रेड करनी है। ये करते करते मैं काफी आगे निकला हूं और मुझे लगता है यही एक, अ, रास्ता है कम से कम मेरे लिए और आगे बढ़ने का।
Sure, so those were the keys to your success. तो आई एम श्योर कि अगर यही जो, अ, अ, ये जो थॉट प्रोसेस है ये अगर हमारे व्यूअर्स भी अपना ले तो आई एम श्योर कि वो भी बहुत अच्छे सक्सेसफुल ट्रेडर्स बन सकते हैं। So thanks a lot once again, share your insights and knowledge with all of, uh, our viewers and with me.
शुक्रिया Apurva, Thank you.
Thank you. तो ये थे Vijay Bhambwani जी। इनके साथ हुए इस episode में हमने तीन मेन टूल्स के बारे में बात की जो कि हर एक intraday trader के पास होने चाहिए। सबसे पहले हमने बात की technical analysis के बारे में, इसके बाद हमने बात की screen reading के बारे में और यहाँ पे हमने ढेर सारे, अ, टूल्स के बारे में बात की। तो इसमें snap quote window, tick list window और, अ, ATP और एलटीपी के बारे में बात की। इसके बाद हमने Matryoshka analysis या फिर statistical analysis के बारे में बात की। तो इन सभी टूल्स का कॉम्बिनेशन को यूज करके आप एक बहुत ही अच्छे सक्सेसफुल intraday trader बन सकते हो। तो आई एम श्योर कि आपको दोनों ही episode बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा। अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग एपिसोड्स आगे भी देखने के लिए हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.
तो जो करंट अर्निंग्स का कॉन्सेप्ट है, इसमें हम देखते हैं कि जो करंट क्वार्टरली अर्निंग्स है, हर तिमाही में, अ, नतीजे घोषित करती है हर कंपनी, और हर कंपनी में हम एस्टिमेट लगाते हैं कि कंपनी का अर्निंग्स ग्रोथ कैसे रहेगा, टॉप लाइन कैसे रहेगी, मार्जिन्स कैसे रहेंगे, प्रॉफिटेबिलिटी कैसे रहेगी।